हेल फ्रेंज अच्छी मैं किसा शेयर करोंगी इस तरह से चुमारी एक साइड इंबॉटरी कर से रवार होती है इसकी फुल कटिंग उस टेटिंग जाहां से इसकी खुली हुई साइड है और जो इस फैबरी के बंदवल साइड है वह इस तरह से वह दूसरी और है अब हम इस बंदवल साइड से जहां से एक फ़र फोल्ड करेंगे खुली हुई साइड के उपर इस तरह से हम इससे फोल्ड करेंगे ऐसे जो देखिए इस तरह से हमने फैब्री को फोल्ड किया है आप एक और फिर देख लेजिए जहां से इसके खुलिया सेड है और जहां से बंदवल सेड है अब हम बंदवल सेड से जहां से इस तरह से सिर्फ फोल्ड कर लेंगे ऐसे तरह से का इस तरहं से फूल्ड करने के बाद के इस तरह से हमने हैं इस फूल्ड कर लिया है और जहां से बंदवल साइड है दोनों तरफ से और जहां से जो हमारे एक साइड को धूली आएगी और另外 ये सит कर देंगे आगी जितना हमारे पास आएगा उसमें से 1.5 इंच प्रास करकर अपने सिर्वार के कटिंग करेंगे तो जहां पर हम इस तरह से 32 इंच का निशाल लगाएंगे इस तरह से निशाल लगाने की बाद अब हम इसकी कटिंग कर देंगे भूल जहां का तरह से मैंगे भूल लगाएंगे झाल जहां का तरह से तरह समय को दो भाएंगे कि गतिंग करने के वार आव हम निट्रे पहुंचे का निशाल गाएंगे पहुंच हमारे पास साघी चेंश है तो हम साघी चेंश का निशाल गाएंगे उसमें से हम् 1.5 से दोंच एकस्टरा लएंगे जहां पर देड़ से दो इंच आप इतना भी जहां पर हम दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे और जहां पर हम आज़सर रखेंगे चोदा इंच जिनकी इस तरह से निशान लगाकर इस निशान को हम इस तरह से मैच करते हुए निशान लगाएंगे ऐसी तो छहां से हम इसकी कुटिंग कर देंगे प्राइब करते हैं कि इस तरह से कटिंग करने के बाद अब हम इस फैबरी को ऐसे फोल्ट उल्टी सैट उटाते हुए हाफ इंच ऊपर रखते हुए इसके आसन कट करेंगे इसमें हम कलिय डालेंगे कि दिखिया ऐसे रखते हुए जहां से जो उपर से जो मरे कट वर्क है इन्हें हम कट कर देंगे हुए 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 ईपर व्हां से की ढू हुए हुए झार्क है ुए हुए हुए इस हम लिए jour से भी जह मुए हुए हुए say की जिदि कि इस ताहिता करने के बाद आप हम 10 इंश आसन का निशान लगाएंगे इस तरह से हाफ इंच ऊपर क्या निशान लगाया है कि उगरा वे से इस तरह से तीख सा टुरुने कर लें कि जी शान की उपर के कटेंगे करेंगे तो से घट करेंगे आप लत करेंगे अब आपकर इसके करेंगे चीह रहली इसमें सरभाल का तैम ऊप्सीं निशान लगाएंगे 22 इंच हमारे पास बेल्ट है ऐसे हाफ इंच हमने एक्स्टा लिया है और जहां से आठ इंच है निशान आठ इंच के हमने इस तरह से बेल्ट लिया है अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे साथे पांज इंच छोड़ते हुए बाकि हमने फिर में फोल्ड कर लेंगे और हाफ इंच हमारा नीचे प्रेरस में जला जाएगा इस तरह से जमारे पांज बेल्ट त्यार रहा करेंगी चलिए अब हम इसके स्टिचिंग करते हैं तो सबसे पहले हम अपनी सिल्वार के जो आसने हैं इन्हें स्टिच करेंगे इस तरह से अच्छे से सर्कल लेंगे जिल्क ऐसे खूलने की बाद जहां से हम इसे स्टिच करना स्टार करेंगे इस तरह से स्टिच कर लेंगे इस तरह से स्टिच कर लेंगे इस तरह को हम डबल करेंगे जिल्कि इसी तरह से हम दूसरे स्टिच कर लेंगे और अच्छे स्टिच करने की बाद इसकी हम चारों साइट इंट लोग जुरूर करेंगे इस तरह से स्टिच को हम डबल करेंगे और उपर से जहां से एक्स्ट्रा फैप्रिक है इसको हम कटिंग कर देंगे जी थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो गया है अब अब इसी तरह से दूसरे सेड के उपर भी आसन को अच्छे से जुवाट कर लेंगे इस तरह से रखते हुए आपने बहुत ही द्यान से स्टिच करना है कहीं से भी जो हम आसन स्टिच करें हैं जी उर्टे नहीं रहने चाहिए अच्छे से द्यान से ही इस स्टिच किजिएगा इस आसन को हम से में इसी तरह से स्टिच कर लेंगे इसे उससे हम इंट्र लोग जुरू करेंगे अब इसके हम दूसरे से से दूसरे कुंदे के साथ इसके आसन को चोईन करेंगे जोर्टे इस तरह समें स्टिच कर लिया है अब इसके ओपर दोस्री कुंदे कोलें इस्ठीच के आए एसके ओपर दोस्री कुंदे को अच्छी आहिए से असाइड करते हुए कि िखेए कि उपर हम ने इंटो लोग कर लिया है अब इसतरह से खोलने के बाद इस रवार में हम प्लेट् श्राटालेंगे कि जिरेके सिंपल जैसे हम कोई भी सिंपल सी सिल्वार स्टिच करते हैं उसमें हम प्लेस डालते हैं उसी तरह से प्लेट डालेंगे उसके बार नीचे से हम इसके पॉंचे रेडी कर लेंगे जैसी इस तरह से हमारी सिल्वार बनका रेडी हो चुकी है और इस तरह से हम इसके पॉंचे को भी डिकर लिया है जो सिंपल से तरिकी के साथ हम ने आपको जैसे बार बनावता है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लोगी तो फ्लीज वीडियो को लाइक, शेड़ जूर क कि दिखने के लिए इसके लाव आपने इंस्ट्राग्राम पर फोलो कर सकते हैं जिसका लेंक में दिया है थेंक यू थेंक्स वर्चेंग जो कि दे में जिसके लेंक्स वर्चेंग